Welcome to auto responder. और आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि कैसे आप कस्टम फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं जिसको आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि कुछ लोग लैंडिंग पेजेस पे यूज़ करते हैं, कुछ लोग कॉन्टैक्ट फॉर्म्स पे इसको यूज़ करते हैं। आप अलग-अलग तरीके से कस्टम फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं, उससे रिलेटेड कस्टम डेटा कैप्चर कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक अलग कॉन्टैक्ट फॉर्म मैंने यहाँ पे क्रिएट किया है। तो आप ऑटो रिस्पॉन्डर्स की जो Website है, जो एप्लीकेशन इसके अंदर लॉगिन कर सकते हैं और इसमें आप को अगर कस्टम फॉर्म्स क्रिएट करने हैं तो वो हम आज देखते हैं। तो कस्टम फॉर्म अगर आपको क्रिएट करना है तो आपको सबसे पहले जाना है लीड मैनेजमेंट के अंदर, मार्केटिंग सोर्स के अंदर। अब देखिए इसको क्रिएट करने के दो ऑप्शन हैं। देखिए, या तो आप को लगता है कि मेरे को जो फॉर्म क्रिएट करना है वो वो किस तरीके से उसका डेटा कैप्चर करना है, तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक मार्केटिंग सोर्स को क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे आप एक कस्टम लीड सोर्स क्रिएट कर करेंगे। तो मैंने इस पर क्लिक किया है और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एक term custom forms. Let me search, अगर हमने बनाया है कोई पहले तो अगर वो है तो उसी को हम यूज़ कर सकते हैं। कस्टम नहीं, कस्टम फॉर्म से हमने कुछ भी इंटीग्रेशन नहीं बनाया है। तो मैं यहाँ पे चला जाता हूँ and I will click on this create custom integration पे और मैं इसको देता हूँ कस्टम फॉर्म और देन क्लिक ऑन सेव। अब ये एक कस्टम फॉर्म सेव हो गया है। मैं वापस से जाके देख लेता हूँ मार्केटिंग सोर्स के अंदर। तो यहाँ पे देखिए ये कस्टम फॉर्म एक हमारा इंटीग्रेशन बन चुका है। अब हम इस इंटीग्रेशन के अंदर एक कस्टम फॉर्म क्रिएट करेंगे। तो let me click on this click here button. तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक फॉर्म का जो यूआरएल है वो ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है। जैसे आप कोई भी कस्टम इंटीग्रेशन जब बनाते हैं तो एक ऑलरेडी फॉर्म यूआरएल क्रिएट हो जाता है। अगर हम इस यूआरएल पर इस यूआरएल को ओपन करते हैं तो एक एरर अभी आएगा, no forms, no form found, because हमने अभी कोई भी फॉर्म क्रिएट नहीं किया है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, फॉर्म को क्रिएट करना है। अच्छा, इसके पहले आप जब इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको फॉर्म जो लीड सोर्स है उसका नाम चेंज करने का ऑप्शन आता है। यहीं पे इस पे आप इसको एक्टिव इनएक्टिव कर सकते हो। और यहीं पे अगर आपको लगता है कि इस फॉर्म से जो डेटा आ रहा है वो आपको मोबाइल पे चाहिए तो आप इसको सिंपली येस कर सकते हो और उसके बाद आपको नीचे सारे मोबाइल नंबर डालने पड़ेंगे। ठीक है, मैं इसको अभी नो कर देता हूँ। तो ये एक बेसिक प्रोसेस है आपको फॉर्म्स को क्रिएट करने के लिए। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जाना है डिज़ाइन फॉर्म। अब डिज़ाइन फॉर्म पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर हमें लेट से जो भी डेटा चाहिए उसको डालना पड़ेगा। तो initial I need full name, then contact number with country code, then I need email address, तो ये भी मैंने डाल दिया है। Then I need some other fields like date. So date could be, जो लेबल है मैं उसको डाल देता हूँ date of birth, date of birth. Then हमने यहाँ पर डाल दिया है, एक ऑप्शन ले लेते हैं हम, एक सिलेक्ट ऑप्शन ले लेते हैं। तो चूज फ्रॉम द लिस्ट, अब लिस्ट हम बना देते हैं, लेट से आईफोन, तो हमने कॉपी कर लिया है एंड देन हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं। देन एंड्रॉयड, सैमसंग डाल देते हैं। तो ये आईफोन हो गया, ये सैमसंग का एक फ़ोन हो गया है। देन हम डाल देते हैं रियल, ये हम डाल देते हैं एक दूसरी कोई कंपनी, लेट से नोकिया, जो कि अभी बिल्कुल नहीं चल रही है, ठीक है। तो हमने एक ये बना लिया है। डेट ऑफ बर्थ हो गई, ये हो गया। देन हम एक और डेट का फील्ड डाल देते हैं, एक्सपेक्टेड डेट बाइंग, ठीक है। ये हमने इतनी फील्ड ले ली। अब हम इस पर सेव पे क्लिक करते हैं। जैसे आप सेव पे क्लिक करते हैं ये आपका कस्टम फॉर्म क्रिएट हो गया। अगर आप इसको रिफ़्रेश करेंगे तो जो फॉर्म हमने अभी फील्ड्स ली थी वो सारा का सारा फॉर्म यहाँ पे बन गया। यहाँ पे आप नाम, contact number, email, date of birth, choose from the list and other data आप ऐड कर सकते हो। तो ले तो चेक कर लेते हैं कि कैसे डेटा आता है। तो मैंने यहाँ पे संदीप नाम दे दिया, मेरा नंबर आ गया है। देन मेरी ईमेल आईडी आ गई है, डेट ऑफ बर्थ मैं डाल देता हूँ, तो ये डेट ऑफ बर्थ डाल दिया मैंने। Then I want to I am I I choose iPhone, और जो एक्सपेक्टेड डेट ऑफ बाइंग है वो है मेरी लेट से इकतीस मई, और सेव। अब जैसे हम ये इसको सेव करेंगे, ये डेटा कस्टम फॉर्म के ज़रिए हमारे इस लीड मैनेजमेंट वाले टूल के अंदर या लीड मैनेजमेंट वाले ऑप्शन के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पर ये एक आ, नाम आप देख सकते हैं संदीप राजपूत, और ये कस्टम फॉर्म से जो डेटा था वो आ गया है, और ये एक सेल्स पर्सन उदित राठौर को ये लीड ऑटोमेटिकली असाइन हो गई है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कैसे आप फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं और उससे डेटा कैप्चर कर सकते हैं। अब एक और चीज़, हम वापस जाते हैं कि ये जो Marketing सोर्स का जो कस्टम में जाके हमने जो कस्टम फॉर्म बनाया है, क्या हम इससे कोई QR Code भी बना सकते हैं? यस, आप उसका QR Code भी क्रिएट कर सकते हैं। मतलब जो ये फॉर्म अभी आप यहाँ देख रहे हैं, जो अभी यहाँ पे फिल हो रहा है, आप इसका QR Code भी बना सकते हैं और जब कोई उस QR Code को स्कैन करेगा तो ये same to same form open हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको अगेन जाना है Marketing सोर्स में, देन क्लिक करना है उस पर्टिकुलर इंटीग्रेशन पे जिसका नाम कस्टम फॉर्म था। हम वापस ऑप्शन में जाना है राइट हैंड साइड में और यहाँ पे दिया हुआ है जनरेट QR Code. जैसे जनरेट QR Code पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको लिखा आ गया है QR code generated successfully. Now again हमें देखना है व्यू QR Code. जैसे आप व्यू QR Code पे करें जाएंगे तो ये जो QR Code है ये इस पर्टिकुलर फॉर्म से कनेक्टेड है। यहाँ पे देखिए, तो जब भी कोई इस QR Code को स्कैन करेगा तो ये वाला जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा और जब आप डेटा फील्ड करेंगे तो सिस्टम के अंदर वो स्टोर हो जाएगा। अब ये जो QR Code है ये कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, तो बहुत सिंपल से यूज़ केसेस हैं। लेट से कोई रियल एस्टेट वाली कंपनी है जो अपने प्रोडक्ट का जो ऐड है वो पेपर में देती है, तो वहाँ पे ये QR Code वो प्रिंट करा सकते हैं to capture the data. Hoardings में, बिल बोर्ड में, ऐसे बहुत सारे प्लेसेस होते हैं जहाँ पर हम डिस्प्ले एड्स जब रन करते हैं तो QR Code लगा सकते हैं to capture the data. So I hope आपको समझ में आया होगा कि कस्टम फॉर्म्स कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसके थ्रू हम QR Code कैसे बना सकते हैं और डेटा कैप्चर कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।